यौन संबंध में गॉल्ड मैदल पाना चाहती है ये कॉल गर्ल नई डिल्ली सुर्खियों में आने के लिए कुछ लोग हर ऐसा ही गुजर जाते हैं सुर्खिया बटोरने के लिए कुछ ऐसा ही किया है राजील की 23 साल की कॉल गर्ल जुलियाना ने उन्होंने कुछ ऐसा कहा है जिसके चलते वे चर्चा में आ गई है जुलियाना का कहना है कि ओलम्पिक में यौन संबंध के जरिये वह अपना गोल्ड हासिल करना चाहती है मीदिया रिपोर्ट्स के अनुसार वह चाहती है कि खिलाडी भी उससे क्लाइन्ट के रूप में संपर्ग करें उसका कहना है कि वह किसी खिलाडी को अपना बोय अफ्रेद भी बनाना चाहती है ब्राजील में कॉल गर्ल फेस्बुक और टिंदर के जरिये अपने क्लाइन्ट ऐसाई संपर्ग करते है ब्राजील में कॉल गर्ल का कार्य करने को कानूनी मान्यता मिली हुई है हालां की पुलिस कई बार इसे कंट्रोल करने की कोशिश करती है ब्राजील में करीब 12,000 कॉल गर्ल काम करती है ऐसे में इनकी एदल्ट इंदस्ट्री में भी कॉम्पीटिशन काफी तफ हो गया है ऐसे में इस पेशे ऐसाई जुड़ी हुए लड़किया ओलम्पिक जैसे डूसरे आयोजनों में अपने बयानों के तीरों ऐसाई क्लाइन खोजते हैं इनका मानना है कि ऐसा करने ऐसाई लोगों का ध्यान आपकी ओर जाता है साथ ही इनका मानना है कि ओलंपिक जैसे अन्य डूसरे इवेट में उन्हें क्लाइन भी ज्याडा मिल जाते है और प्राइस भी अधिक मिलती है उसका मानना है कि वह काफी पैसे कमा लेगी उसने कहा कि ओलम्पिक की वजह ऐसाई काफी लड़की अधिक पैसे कमाने का सोच रही है ताकि वह अपनी जिन्दगी को पेहतर कर सके